नमस्कार सर सर सत्साहेब क्या नाम है सर आपका? सकी चंदास सर कहां के रहने वाले हैं आप? मैं नेपाल का हूँ सर संत्रामपाल जी माराश से नाम दिख्षा आपने कम ली? 2014 सरसंत रामपाल जी माराश से नाम दिख्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति सादना भी करते थे तो उनसे आपको क्या-क्या लाब और हानी हुई हाँ बिरगंज में हैं वो बोले किसे नाशा का बीमारी है का कि एक दिन दवाई नहीं खाएगा तो तुम मर जाएगा उसके बाद में मेरा भाई का किड्नी फेल था तो वो भी हो गया मेरे परिवार का भूत था देर सब तोरता था दुसरे तरह पांद दिन साथ दिन सोय हु हुआ एक दिन का बाद कि मेरे मां को हार्ड अटेक हो गया हार्ट अटेक जब होने लगा तो उस समय में को भक्ती करते थे तो मतुरा गय थे उसमें तो सेबा कर रहे थे जो धान अत्मा क्या हो गया इसको दर्द हो रहा है लेकर गये उहां आश्रम था उसमें दवाई दिये दवाई से भी नहीं ठीक हुआ मा जब बिमार से एक दम परसान हो गये तो क्या हुआ कि सो मौत भी हो गया उनको हम लोग नर्वस हो गये और क्या किया जाए अब कहा जाए इन भक्ति किये वो भक्ति किये इस सबसे कुछ नहीं हुआ तो सर आप भक्ति सादना उसे दुखी थे तो फिर संत रामपाल जी महराज के बारे में जानकारी आपको कैसे मिली मुझे सद्ना चैनल से पता चला मैंने संत रामपाल जी महराज का सत्संग सुना और नकली लोक और असली लोक को पहचान संत रामपाल जी महराज टीवी पर दिखा रहे थे और बता रहे थे ये नकली लोक है और असली लोक है ये सतलोक है ये नकली लोक का सतलोक है ये असली उसन करके और हम चार-पान दिन में तयार हो गए और कहें कि हम जाएंगे पहले देखेंगे और सुनेंगे उसके बाद नाम दिख्षा लेंगे वहाँ बरवला में गए संत रामपाल जी महराज की सरन में आसरम में जा करके और वहाँ संत रामपाल जी महराज से नाम दिख्षा लिए तो सर जो संत रामपाल जी माराज से आपने नाम दिख्षा ली उससे आपको कोई लाब भी मिले? हलका फुलका जो की कभी नहीं था हमारे सरीर में जैसा हो गया एकदम उसी जगह हम दवाई सवाई सब फिक दिये और आज तक आज तक हम दवाई नहीं खाये हैं उससे हमको एकदम अच्छा हुआ उसके बाद में मेरे परिवार को जो भूत लगा था साथ साथ दिन सो जाता जब यहां से गय हम तो परमत्मा का संत्रामपाल जी मराज ने जो दिये थे भक्ति का मर्यदा और भ्यदा के हिसाब से हमने किया उसके बाद में उसका इसका सब दीड़े दीड़े खतम होते चला गया और भूत भी लगना चोड़ गया और उसके बाद में भाई का जो किड्नी का समस्या था ओ नहीं मान रहे थे उसके बाद में ओ भी जो हमारे जीजा है ओ जाकर बोला कि सब घर परिवार एक साथ भक्ति करेगा प्रमत्मा को तो उसमें सुक्सांति चैन होगा तो ओ भी मान करके खैनी बहुत खाता था बोलता था कि खैनी नहीं चुटेगा खैनी भी छोर दिया और संत रामपाल जी महराज के सरन में जा करके और नाम दिख्चा लिया उसके बाद में एक दिन का वाद है कि मेरे भाई बोला था कि गुरुजी आ करके घर के सामने और पे मारी है परमत्मा संत्रामपाल जी महाराज को बोले कि ऐसा ऐसा होता है हमको पेट दुखता है बहुत कस करके दुखता है कितने दवाई कर लिया ठीक नहीं होता है तो मालिक संत्रामपाल जी महाराज ने उनको निकाला और उस दिन से आज तक एकदम ठीक है और मेरे पिता जी जो चल नही रहा था एकडम घोडी से एकडम तिन- टिन बराश एकडम अति होजाता था दुखता था एकडम चलने नहीं पाता था दस डिंग नहीं चलने पाता था उस समय में जब जो नामदिक्षा बरवाला कांड के बाद में जो गया उसी समय में नाम दिख्षा जिला में गया तो नाम दिख्षा नमदान केंद्रपर लिया उसी दिन से उनको ठीक हो गया और अभी तक हमारे इतना जो समसिया था जो कष्ट आने वाला था ओ संत रामपाल जी महराज के सरन में गए तो सबकष्ट दूर हो गया और अभी अच्छा से हम भक्ति कर रहे हैं और खाने तक के समस्या इसा हो जाता था एक चमतकार ऐसा हुआ है अभी तुरत यह हमारे नेपाल में दो हजार पच्छात्तर साल यह चल ला है इसमें क्या हुआ कि हम बिजुली भील बिजुली भील 63-62 में तिरे थे और 8000 समय का बाकी था मैंने इंटर्व्यू में सुनता था कि परमात्मा क्या करते हैं जो नोकरी करते हैं जागीर करते हैं उनको छुटी नहीं देते हैं तो वो चल जाते हैं तो मालिक उनको हाजरी भी बना देते हैं ऐसा सुनते थे इंटर्व्यू में देते थे भक्त सब तो हमने सोचा और एक बार इंटर्व्यू में सुने कि लाइन का बती बिल भी समस्या घर के हिसाब से वो नहीं तिर पायते थे दो तिन बरस हो गया था उसके बाद में क्या हुआ कि जब गए हिसाब करवाने की से हमको हिसाब होगा तो हम धीरे धीरे करकर के देंगे तो जब वहाँ पर गये तो चार हजार का हमारे एकाउंट में बिल अलग से आया मैंने सोचे थे कि है परमत्मा सब को जब बिल भरते हैं तब विश्वास के हिसाब से कि मालिक हमारे भी इतना बिल रह गया है तो उसमें 4,000 रुपिया का बिल वहाँ एकाउंट में आगया खाता में मैंने जब वहाँ करमचारी से पूछा कि तो वो बोला कि कहीं से आगया है दुसरे जग से बिल हम कहें कि देखाओ किस खाता से आया है उसका नंबर दो हमको इसे रखने का जरुरत नहीं है तो बोला कि खता का नंबरे नहीं है लेकिन इस पच्छतर साल में आ गया जो कि हम 62-63 में तिरेट थे उसमें 8000 का बिल था तो हम सोचे थे कि बहुत पैसा हो गया होगा लेकिन परमत्मा ने दया कर दिये कि 4000 का बिल भी आया और 36000 रुपिया मात्र बिल हुआ था उसमें भी घ हटा करके परमत्मा की दयाओ कि उन्हीं सजार मात्र कर दिया सरसंत रामपाल जी महराज से नाम दिख्छा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाब मिले तो जो सरदालू आज आपको सुन रहे हैं आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे हम तो अरजी कर सकते हैं करना त तत्वदर्शी संत के सरन में जाओ आज तक ओ तत्वदर्शी संत है तो रामपाल जी महराज है वही है वही परमत्मा के रूप में आया है वही संत है और तत्वदर्शी संत है उनके सामने आकर और दिख्छा प्राप्त किजिए धन्यवाद सर सत साहिव